पहले T20 में जीत के बाद आज टीम इंडिया की नजरें सीरीज को जीतने पर होने वाली है नमशकार मैं जूही और आप देख रहे हैं क्रिकेट के स्री टीम इंडिया आज श्रेलंगा के खिलाफ अपना दूसरा T20 माच खेले उतरने वाली है ये मैच भी कल वाले मैदान पल्ले केले में ही खेला जाएगा भारत की नजरें सीरीज जीते पर रहेंगी जोकि शिलंगा की टीम इस मैच को जीत कर सीरीज में वापसी करना चाहेगी सबसे बहले बात करते हैं पिच की अगर इस पिच को देखा जाए तो ये कल वाले मैदान पर ही खेला जाएगा ऐसे में आज फिर से एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिलने वाला है भारती टीम की तरफ से यसस्वी जैसवाल, शुबमन गिल, सूर्य कुमार यादो, रुशब पन जैसे खिलाडी एक दम शांदार फॉर्म में चल रहे हैं जबकि श्रिलंका की तरफ से भी पथुम निशंका पहले मैच में अपना लोहा मनवा चुके हैं पिच का 60 स्कोर 162 रन है जबकि रन चेस करने वाली टीम का 60 स्कोर केवल 149 रन है ऐसे में टॉस जीत कर टीम आज भी बलेबाजी करना पसंद करेगी हमने देखा था कि पहले मैच में शिलंकाई कप्तान का गेंद बाजी का फैसला पूरी तरह गलत साबित हुआ पर एगर head to head records की बात करें तो भारत और शिलंका आज तक T20 फॉर्माट में कुल 30 बार आमने सामने आ चुके हैं जिन में 20 बार बाजी भारत निमारी है जबकि 9 माचों में शिलंका गोजीत मिली है अब बात करते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग 11 की अगर देखा जाए तो दोनों टीम शायद ही इस मैदान में कोई बदलाव करें ऐसे में पहले T20 की सेम प्लेइंग 11 ही उतर सकती है अगर इंडिया की स्कॉइड पर नज़र डालें तो इसमें शुबमंगिल, यससवी जैसवाल, सूरी कुमार यादो, रशप पन्थ, हाडिक पांडिया, रियान पराग, रिंगु सिंग, वाशिंग्टन सुंदर, अक्षिर पतेल, अर्ष्टीप सिंग और मुहमत सिराज को मुखा मिल सकता है, मैं अगर श्रिलंका की स्कॉइड पर नज़र डालें तो इसमें पत्वम निशांका, कुशल मेंडिस, कुशल परेरा, कामिंडू मेंडिस, शरित अशलंका, दाशुन शनाका, वानिंदू हसरंगा, महीश तृष्णा, दिल्शान मदुशंका, असिथा परनाडो, मतीसा, पत्राना शामिल हो सकते हैं, अब हम बात कर दे हैं गरिगट केसरी के फैंटिसी 11 की, जिसमें कुशल मेंडिस, रिशाप पन, सूर्य कुमार यादव, शुबमंगिल, यससवी जहसवाल, पत्वम नुशंकार, रियान पराग, अक्षिर पतेल, सेंग, मतीसा, पत्राना शामिल हो सकते हैं, वहीं हमारे टीम के कैप्टन होंगे, सूर्य कुमार यादव, और वाइस कैप्टन होंगे, मतीसा, पत्राना, तो आपको मारे ये फैंटिसी 11 की वीडियो कैसी लगी, हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे